नमस्कार दोस्तों, Mukesh Sahu Classes चैनल पर आपका स्वागत है। लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, दबा दीजिए। उसके बाद बेल आइकन दिखेगा, उसे दबा दीजिए ताकि सभी वीडियो की जानकारी सही समय पर प्राप्त कर सकें बिल्कुल फ्री में। आप लोगों के क्वेश्चंस आ रहे हैं कि क्या दो डिग्री एक साथ एक ही सत्र में मान्य है, क्या एक डिग्री और एक डिप्लोमा एक ही सत्र में एक साथ मान्य है, या फिर दो डिप्लोमा एक साथ मान्य है, या दो सर्टिफिकेट एक साथ मान्य है। इस तरह के कई कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, दो डिग्री दो पीजी डिप्लोमा, या एक डिग्री एक डिप्लोमा और एक डिग्री दो डिप्लोमा। लेकिन यूजीसी के अंतर्गत सभी यूनिवर्सिटी कार्य करते हैं। यूजीसी जो है वो रूल्स एंड रेगुलेशन बनाता है यूनिवर्सिटीज़ के लिए, और यूनिवर्सिटी के अंतर्गत सभी कॉलेज आते हैं। तो कॉलेज यूनिवर्सिटी जो है यूजीसी के रूल्स एंड रेगुलेशन के आधार पर कार्य करता है। तो इसमें स्पष्ट आप देख सकते हैं दोस्तों कि एक साथ आप दो डिग्री किसी भी हालत में नहीं कर सकते। अगर आपने किया भी है तो ये लीगली अमान्य है यूजीसी के रूल्स एंड रेगुलेशन के आधार पे। यहाँ आप देख सकते हैं कि one degree and one diploma, PG diploma या सर्टिफिकेट, मतलब एक डिग्री के साथ एक डिप्लोमा या एक सर्टिफिकेट या एक पीजी डिप्लोमा आप कर सकते हैं और इसको शो भी कर सकते हैं आप कहीं भी वेरिफिकेशन में, ये बिल्कुल मान्य है। और अगर इसमें कोई भी डाउट हो तो आप यूजीसी के डीईबी डिस्टेंस एजुकेशन बोर्ड वाले सेक्शन में जाएंगे तो वहां पे आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ये ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया नोटिफिकेशन है, हंड्रेड परसेंट श्योर। यूजीसी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से इसको डाउनलोड किया गया है और इसमें ये बताया गया है कि एक रेगुलर डिग्री कोर्स और एक डिप्लोमा कोर्स आप एक साथ कर सकते हैं, या फिर आपका डिप्लोमा रेगुलर है, जैसे कि डीएड या डीएलएड रेगुलर होता है, तो एक डिग्री को आप प्राइवेट से कर सकते हैं, डिस्टेंस एजुकेशन से उसको कर सकते हैं, ये बिल्कुल मान्य है। यहाँ पे ये स्पष्ट लिखा हुआ है। इसके अलावा अगर आप one PG diploma and one PG diploma oblique certificate, मतलब एक साथ दो पीजी डिप्लोमा भी कर सकते हैं और एक पीजी डिप्लोमा और एक सर्टिफिकेट भी कर सकते हैं एक ही सत्र में एक साथ। One diploma and one certificate, एक साथ एक डिप्लोमा और एक सर्टिफिकेट भी मान्य है, दोनों को एक साथ शो भी कर सकते हैं। दो पीजी डिप्लोमा भी एक साथ कर सकते हैं, दो डिप्लोमा भी एक साथ कर सकते हैं और दो सर्टिफिकेट भी एक साथ कर सकते हैं। कंडीशन सिर्फ ये है कि दो डिग्री आप एक साथ नहीं कर सकते, चाहे वो दोनों रेगुलर हो, एक रेगुलर हो एक डिस्टेंस हो, एक रेगुलर हो एक प्राइवेट हो। अगर दोनों डिग्री कोर्स है, डिग्री कोर्स का मतलब जैसे आपका M A, B S C, B com, ये सब डिग्री कोर्स हैं, बी एड भी डिग्री कोर्स है, बी एड के साथ बी एस सी या बी एड के साथ एम एस सी आप एक साथ नहीं कर सकते, और अगर आपने किया है तो इसे एक साथ शो कर नहीं सकते, ये इलीगल है according to UGC guidelines, instruction, rules and regulation. हालांकि यूजीसी इस पर अभी भी विचार विमर्श कर रहा है, क्या दो डिग्री एक साथ मान्य किया जाए, इस पे अभी भी विचार विमर्श जारी है यूजीसी में। यूजीसी से आप आरटीआई लगाएंगे आपको यही जानकारी मिलेगी। जिस तरह से आप आरटीआई में प्रश्न पूछेंगे वैसा ही जवाब आपको मिलेगा। उसमें यह कहा जाता है, कई आरटीआई के आप देखेंगे तो उसमें कहा जाता है कि डिप्लोमा के लिए कोई बनाया नहीं गया है रेगुलेशन। रेगुलेशन अलग चीज़ होता है, लेकिन एक नोटिफिकेशन भी होता है जिसमें ये बताया जाता है कि एक साथ आपका एक डिग्री और एक डिप्लोमा कोर्स किया जा सकता है। ये अभी की बात नहीं है, बहुत पहले से ये चल रहा है कि एक डिग्री एक डिप्लोमा एक साथ किया जाता है। सिर्फ दो डिग्री एक साथ रेगुलर मोड में हो या फिर एक रेगुलर एक डिस्टेंस मोड में हो, एक रेगुलर एक प्राइवेट मोड में हो, तो वो मान्य नहीं होगा डिग्री के केस में। लेकिन एक डिग्री एक डिप्लोमा हंड्रेड परसेंट मान्य है। किसी भी तरह का आपको शक हो तो यूजीसी के वेबसाइट में ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आप इसे एक प्रूफ की तरह शो कर सकते हैं। दोस्तों, एक डिग्री एक डिप्लोमा मान्य है, मैंने पहले भी इसका जवाब दिया था, आपको नोटिफिकेशन भी मैंने दिखा दिया है जो कि यूजीसी के वेबसाइट से डाउनलोड किया गया है। तो किसी भी तरह का संदेह ना रखें, अगर आपका एक डिग्री एक डिप्लोमा एक साथ हुआ है तो वो हंड्रेड परसेंट मान्य होगा। एक डिग्री और एक अन्य डिग्री, मतलब एक साथ दो डिग्री मान्य नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखें। धन्यवाद, जय हिंद।